हाय फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको इस तरीके के छोटे छोटे से पाउच बनाना बताएँगे। तो आपको बहुत सारा सामान अपना छोटा छोटा ऑर्गेनाइज करना होता है, तो इसके लिए हम इस तरीके से छोटे छोटे पाउच बनाना आपको सिखाएँगे। तो इनको बनाना बहुत ही सरल है और तीनों पाउचों की अलग अलग डिजाइन है।
तो फ्रेंड, जैसे हम कहीं ट्रैवलिंग पे जाते हैं तो इस तरीके के पाउच की हमें बहुत ही आवश्यकता पड़ती है और घर पर भी हमारा बहुत सारा छोटा मोटा सामान ऐसा बिखरा पड़ा रहता है, तो इस तरीके के पाउच बनाकर हम उन सामान को अपना ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो इसके लिए लिया है मैंने एक शर्ट का कपड़ा, ये वुलन जो शर्ट होती है उसका कपड़ा थोड़ा बचा था, तो इसी कपड़े में से हम आपको तीन अलग अलग डिजाइन के पाउच बनाना बताएँगे। सिर्फ ओनली एक कट में एक कट लगाना है आपको और तीन आपको बहुत ही सुंदर से पाउच बनकर रेडी हो जाएँगे।
आप इसके लिए कोई भी कपड़ा यूज कर सकते हैं, जैसे आपके पास कोई सूट का कपड़ा हो या फिर कोई शर्ट का कपड़ा हो, कोई टॉप हो अच्छा सा कलर प्रिंट जिसका अच्छा हो, वो कपड़ा आप इसमें यूज कर सकते हैं। तो देखिए, अब इसमें से एक पाउच हमने वो कट कर लिया है और दो पाउच हम यहाँ से कट करेंगे। तो टोटल हम इसमें से तीन पाउच निकालेंगे, एक छोटा और दो बड़े साइज का। तो छोटे वाले की लेंथ हम रखेंगे सिक्स इंच, इसकी लंबाई रखेंगे और टेन इंच चौड़ाई। तो जो छोटा वाला हम यहाँ से निशान लगा रहे हैं, इसकी लंबाई है सिक्स इंच और इसकी टोटल चौड़ाई है टेन इंच। तो ये मेरा छोटा वाला पाउच कट हो गया है। अब ये बड़ा वाला पाउच है, इसकी लंबाई है इस तरीके से माप के बता दें, इसकी लेंथ है नाइन इंच और इसकी विड्थ है टेन इंच। तो नाइन बाई टेन इंच में आपको बनाना है इस तरीके से। टेन इंच आपको इस तरीके से चौड़ाई रखना है और नाइन इंच लंबाई, और छोटे वाले की सिक्स इंच लंबाई रखेंगे और टेन इंच इस तरीके से चौड़ाई। तो तीनों पाउच की हमारी cutting हो गई है ओनली एक कट में। अब जो हमने सेम साइज इसकी टेन इंच रखी है चौड़ाई की, तो क्यों इसलिए रखी है क्योंकि सबसे छोटी जो जिप होती है वो टेन इंच की होती है, इसीलिए मैंने सेम साइज की इसकी चौड़ाई रखी है। आपको याद रखना है सबसे छोटी जिप होती है वो टेन इंच की होती है, तो उसी हिसाब से आपको कट करना है। और इसके लिए चाहिए हमें इस तरीके की फॉर्म की सीट, जो आपको ऑनलाइन बहुत ही आसान तरीके से मिल जाती है और मार्केट में भी मिल जाती है, और आपके पास जो रेडीमेड कपड़े आते हैं उनमें भी निकलती है। तो फॉर्म की सीट की हमें सेम साइज़ की cutting कर लेनी है। तो जो हमारे सारे पीसेज हैं इस तरीके से हम कट कर लेंगे।
फ्रेंड्स, मैं क्या करती हूँ, रेडीमेड कपड़ों में और साड़ियों में जो इस तरीके की फोम की सीट निकलती है मैं इसको बिल्कुल नहीं फेंकती हूँ, और इस तरीके से जब मैं bag, पाउच या फिर डोरमेट बनाती हूँ उसमें सारी यूज कर लेती हूँ। तो इस तरीके से आप भी फेंका मत कीजिए, बहुत ही ये काम की चीज़ होती है। इस तरीके के जो जितने सारे मेरे पीसेस थे सबके साइज की सेम बिल्कुल हमें ये फोम की सीट कट कर लेनी है।
अब इसके लिए चाहिए हमें अस्तर। तो अस्तर के लिए आप कोई भी कपड़ा यूज कर सकते हैं, सूट का हो, साड़ी का हो या फिर कोई पुरानी बेडशीट का हो, शर्ट का हो। इस तरीके से तीन लेयर लगाकर चारों साइड से सिलाई करके इसको क्विल्ट कर लेना है और बीच में भी हम इस तरीके से सिलाइयाँ लगा देनी है और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था उसको कट कर दिया। तो इस तरीके से हमारी दो सीट बनकर रेडी हो गई हैं और पीछे साइड से प्रॉपर हमने इसमें तीन तीन स्टिच लगा दी हैं। तो इस तरीके से हमारी ये अच्छे से पूरा फिक्स हो गया है।
बीच में सिलाई आपको ज़रूर लगाना है ताकि हमारे तीनों जो हमारे फैब्रिक होते हैं वो अच्छे से फिक्स हो जाते हैं। अब बीच से इस तरीके से सिलाई लगाना है और इसको एक पीसेस बना लेना है।
इस तरीके से बीच में सिलाई लगा दी है तो हमारे एक रेक्टेंगल पीस रेडी हो गया। अगर आपको बीच में सिलाई नहीं लगानी है तो आप इसकी 10 इंच चौड़ाई और 12 इंच इसकी लंबाई रख सकते हैं। अब इसके लिए बना लेते हैं हम छोटी सी स्ट्रिप। तो जो बस इतना ही कपड़ा हमारा बचा है, इसी में से हम अपनी छोटी छोटी सी तीन स्ट्रिप निकालेंगे। तो एक यहाँ से स्ट्रिप काट लेते हैं और इसको फोल्ड करके दोनों साइड से हमारी इसकी किनारियाँ थोड़ी थोड़ी सी फोल्ड करके और इसको एक छोटी सी स्ट्रिप बना लेना है। किनारे से दो सिलाइयाँ फोल्ड करके और ये इस तरीके से हमने बना ली है। अब इसको हम इसी में अटैच करेंगे। तो ये हमने अपनी जिप ले ली है और जिप की राइट साइड और फैब्रिक की राइट साइड एकदम आमने सामने रखेंगे और इस तरीके से इसको ओपन करके और किनारे से एकदम सिलाई लगा देंगे। यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगाएँगे और सिलाई लगाने के बाद इस तरीके से हम पलट देंगे और जब हमारी सिलाई बीच में आएगी तो जो रनर है आगे खिसका देंगे। तो ये देखिए हमने सिलाई लगा दी है। तो फ्रेंड्स जैसे ही तीन बजते हैं मेरी मेज़ पे धूप आ जाती है तो थोड़ी दिक्कत होती है। इस तरीके से ये सिलाई लगा दी है। अब इसको इस तरीके से पलट कर और ऊपर से एक टॉप स्टिच लगा देते हैं। इस तरीके से टॉप स्टिच लगा दी है और इसी तरीके से हम उस साइड भी लगाएँगे। तो इसको फैब्रिक को पलटते हुए इस तरीके से देखिए आपको बहुत ही हमने धीरे धीरे बताया है ताकि आपको ईजिली समझ में आ जाए। और इस तरीके से दोनों साइड हमारी सिलाई लग गई है। अब इसको यहाँ से पलट देंगे और पलट कर हम यहाँ से यहाँ से भी इस तरीके से टॉप स्टिच हमने इसमें लगा दी है। तो दोनों साइड आपको टॉप स्टिच लगानी है ताकि जब हम अपना रनर चलाएं तो धागा नहीं फंसते हैं उसमें। और ये देखिए हमारे दोनों साइड से इस तरीके से सिलाई लग गई है। और अब इसको हम उल्टा कर लेते हैं और उल्टा करने के बाद इसमें हम जो स्ट्रिप बनाई है वो लगाएंगे।
तो सबसे पहले मैंने आपको सिंपल वाला बताया है, छोटे साइज़ वाला पाउच बनाना ताकि आपको इजी तरीके से समझ में आ जाए। अब जो हमने छोटी सी स्ट्रिप बनाई है इसको इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से रखना है और इसको हम यहाँ अंदर साइड से इस तरीके से इस साइड हमें दबा देना है। और पहले हम स्ट्रिप रखेंगे, उसके बाद हम दोनों साइड से सिलाइयाँ लगाएंगे और सिलाइयाँ लगाने के बाद तीनों साइड से इस तरीके से पीछे साइड से स्ट्रिप लगा देंगे और इसको स्ट्रिप लगाकर और पलट लेंगे। तीनों साइड से हम स्ट्रिप लगा देंगे किनारियों पर। अब इसको इस तरीके से देखिए हमने ओपन कर लिया है। तो ये इसका फ्रंट फाइनल लुक है। तो बहुत ही आसान तरीके से हमारा ये पाउच बनकर रेडी हो गया है। और अब हम दूसरे पाउच की सीट बनाकर देख लेते हैं। तो उसी तरीके से मैंने ये दूसरे पाउच की सीट भी क्विल्ट कर ली है।
तो सिलने का फ्रेंड्स सेम तरीका है, लेकिन जो नीचे मैंने प्रोसेस की है नीचे साइड से वो सबकी अलग अलग है, डिफरेंट डिफरेंट है। तो अब आपको इसमें हम दूसरे तरीके से नीचे से फोल्ड करना बताएंगे। तो बीच से हमने इस तरीके से इसमें भी स्टिच लगा दी है और ये हमारी जिप है। तो अब इस तरीके से इसमें पहले हम जिप लगाएंगे। तो जिप लगाने का सेम तरीका है, उसी तरीके से आपको इसमें भी जिप लगा लेनी है। और अगर आपको इस तरीके से बीच में इसमें सिलाई लगानी नहीं है तो आप इसका भी एक रेक्टेंगल पीस बनाकर रेडी कर सकती हैं। तो उसी प्रोसेस से हम इसको भी जिप लगाकर रेडी करेंगे। तो उसी प्रोसेस से हमने इसमें भी फ्रेंड्स जिप लगाकर रेडी कर ली है। अब जो हमारी दो स्ट्रिप और बची हैं इसको भी हम एक को क्विल्ट करके और इसमें स्ट्रिप लगाएंगे। और नीचे साइड से हमें देखिए किस तरीके से इसको फोल्ड करना है। तो ये इसमें स्ट्रिप हमें लगा देनी है। तो यहाँ से जिप ओपन करके इसको हम उल्टा कर लेंगे। और उल्टा करने के बाद एक तरीका मैं आपको स्ट्रिप लगाने के पीछे और भी बताती हूँ ताकि आपको दो आइडिया आ जाए। एक तो आप उसी फैब्रिक की पट्टियाँ काट सकते हैं जो आपने लगाया है अस्तर में, या फिर इस तरीके के जो हमारे कैरी बैग आते हैं उनकी भी बहुत अच्छी रहती हैं इस तरीके से। तो मैं आपको इसीलिए ये भी आइडिया बता रही हूँ ताकि आपको अगर ये वाली लगानी हो कभी तो ये वाली भी आप यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी बड़े साइज़ में भी ये हमारी डबल होती है तो काफ़ी लंबाई भी मिल जाती है। और इस तरीके से एक ही स्ट्रिप में हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे और इसके धागे भी नहीं निकलते हैं। जैसे भी आप फ्रेंड्स सिलेंगे वैसी ही रहेगी। और अब देखिए नीचे से हमें किस तरीके से इसको फोल्ड करना है। एक एक इंच पर इस तरीके से निशान लगा देंगे। अगर आपका पाउच बड़ा हो तो आप डेढ़ इंच दो इंच भी निशान रख सकते हैं। तो मैंने एक एक इंच पर लगाया है और इस तरीके से इसकी किनारी ऊपर साइड को दबाते हुए इसमें एक एक इंच फोल्ड करके सिलना है। और जो स्ट्रिप बनाई थी उसको इस तरीके से कॉर्नर पर हमें इस तरीके से दबा देना है। और अब हम इस पर जो हमने एक एक इंच पर निशान लगाया है वहाँ पर हम इसको इस तरीके से रखकर और दोनों साइड से सिलाई लगा देंगे। तो इस तरीके से हमें नीचे से ये फोल्ड करना है। इससे हमारा ये नीचे साइड से काफ़ी स्पेसिबल हो जाता है। और सिलाइयाँ लगाकर दोनों साइड यहाँ से भी हम इसमें पट्टियाँ लगा देंगे। तो पीछे साइड से ये हमने दोनों साइड से पट्टियाँ लगाई हैं। अब इसको ओपन कर लेते हैं फ्रेंड, तो इसका अलग लुक आएगा।
तो फ्रेंड्स देखिए इसका इस तरीके से नीचे से लुक आएगा।
ये हमारा सेकंड नंबर का है।
तो तीनों पाउच की डिफरेंट डिफरेंट डिजाइन है। जो हमने एक एक इंच निशान लगाकर फोल्ड किया है उस वजह से ये नीचे इस तरीके से इसका डिजाइन बन जाएगा। बिल्कुल आसान तरीके से हमने सिला है और कितनी प्यारी डिजाइन हमें नीचे साइड से मिल गई है फ्रेंड। इसी तरीके के जो रेडीमेड पाउच आप लेते हो उसमें भी इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट डिजाइन बनकर आती हैं।
अब हम अपनी पाउच नंबर थ्री की डिज़ाइन देख लेते हैं किस तरीके से क्विल्ट करना है। तो ये हमारी दोनों जो थर्ड वाली सीट है बनकर रेडी कर ली है। और ये देखिए हमारे दो पाउच अभी बनकर रेडी हो गए हैं। अब हम तीसरा अपना बनाएंगे। तो ये हमारे दोनों सीटें इस तरीके से क्विल्ट कर लेनी है सेम प्रोसेस से। तो यहाँ से भी हम बीच में सिलाई लगा देंगे और सिलाई लगाने के बाद इस तरीके से ये स्ट्रिप लगा देनी है। और स्ट्रिप लगाने के बाद अब इसमें भी हम उसी प्रोसेस से जिप लगा देंगे। तो जिप लगाने का सेम तरीका है तीनों पाउचों में। और ये हमारी जिप लगकर रेडी हो गई है और ऊपर से दोनों साइड इसमें भी हमने टॉप स्टिच लगा दी है। अब इसको पलट लेंगे और पलटने के बाद जो हमने एक स्ट्रिप रह गई थी वो भी इसमें अटैच कर देंगे इस तरीके से।
तो इसमें भी हम तीनों साइड से इस तरीके से स्ट्रिप लगाएँगे। अब देखिए हमें इसमें क्या करना है, इस तरीके से हम कॉर्नर पकड़ेंगे, करीब एक से डेढ़ इंच इस तरीके से दूरी पर निशान लगाकर और इसमें सिलाइयाँ लगा देनी। सिलाइयाँ लगाने के बाद इस तरीके से सुई धागे से इनको इस तरीके से टच कर देंगे और इसको हम पलट लेंगे। तो फ्रेंड्स देखना कितना प्यारा इसका लुक बनकर रेडी होगा और एकदम मार्केट वाला लुक ये हमारा बनकर रेडी हो गया है। अगर इस तरीके के पाउच आप मार्केट में ख़रीदोगे या ऑनलाइन ख़रीदोगे तो आपको 200-250 से कम नहीं पड़ते हैं और इसको हम घर पर ही बहुत ही मजबूत तरीके से बना सकते हैं। रेडीमेड वाले जो मार्केट वाले होते हैं बहुत जल्दी फट जाते हैं। और ये देखिए हमारी तीनों डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइनें बनकर फ्रेंड्स कितने आसान तरीके से रेडी हो गई हैं ओनली एक कट में। तो अब हम आपको इसका यूज़ बता देते हैं कि इसका यूज़ क्या है। छोटे वाले में इस तरीके से आप अपने मोबाइल कैरी कर सकते हैं और जो बीच वाला है इसमें हम अपनी मेडिसिन रख सकते हैं। जैसे हम कहीं जा रहे हैं तो बहुत सा सारा सामान हमें पैक करना होता है तो इस तरीके से जो हमारे ग्लासेस होते हैं वो भी हम इसमें रख सकते हैं। तो बहुत ही फ्रेंड्स काम के हमारे ये पाउच होते हैं। और जो तीसरा वाला है इसमें और ज़्यादा स्पेस है नीचे, तो इसमें हम अपना बहुत सारा मेकअप का सामान इसमें रख सकते हैं। मंजन ब्रश है, बहुत सारा मेकअप का सामान है छोटा मोटा। तो फ्रेंड्स इस तरीके के जो पाउच होते हैं ट्रैवलिंग में तो बहुत ही ज़्यादा हमारे काम के रहते हैं। बहुत सारा सामान हमें पैक करना होता है तो हमें इस तरीके से बहुत सारे पाउचों की ज़रूरत पड़ती है।
तो फ्रेंड्स इस तरीके के पाउच बनाकर आप अपने बहुत सारा छोटा मोटा सामान ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स फ्री ऑफ कॉस्ट है। आई होप आपको पसंद आया होगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल प्रेस ज़रूर प्रेस करें ताकि इस तरीके के और भी नोटिफिकेशन से आप रेगुलर अपडेट रहें।
तो फ्रेंड्स अगर आपको ये आइडिया अच्छा लगा हो तो फ्रेंड्स कमेंट करके ज़रूर बताना और इसी तरीके के और भी हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक करें।
तो फ्रेंड्स इसी तरीके के बहुत सारा रीयूज कंटेंट मैंने अपनी चैनल पर डाला है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं इसी तरीके के एक नेक्स्ट वीडियो में न्यू डिज़ाइन के साथ। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।